हेलो दोस्तों, आपको पता होगा कि प्ले स्टोर पर कई ऐसी अर्निंग आप्स मौजूद है जो आपको दोस्तों को इन्वाइट करने पर पैसा देती हैं लेकिन एक ऐसी आप भी है जो आपको एक दोस्त इन्वाइट करने पर तीन सो रुपए देती है हतलब अगर आपने 10 लोगों को इन्वाइट किया तो 3000 रुपए आप कमा पाएंगे और तो और ये पैसे आप बैंक या पेटियम कहीं भी ले सकते हैं सिर्फ दिन में आधा या एक घंटे काम करके आप आसानी से पैसा कमा सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है वहां से आप इस एप को डाउनलोड कर सकते हैं भूत प्रेत चुडैल पिसाच जिन्नात और इन सभी की सच्चे डरावनी कहानी अगर आपको पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे दादा बिठूल दा सलखानी सहर के जाने माने घी के वैपारी थे मेरे पिता राजेस लखानी को हमारे खानदानी वैपार धंदे में खास रुची भी नहीं थी इसलिए उन्होंने वकालत की पढ़ाई कर ली और बोर्ड राइटर बन गये मेरे पिता और उनके दो भाई सब एक साथ ही रहते थे मेरे दोनों चाचा मेरे पिता के साथ ही ऑफिस में काम करते हैं एक दिन मेरी सबसे छोटी चाची का असली रूप मैंने देखा तब मेरी जिंदगी ही बदल गई मेरे छोटे चाचा की घर वाली यानी मेरी चाची सुभाओं से काफी जगडालू और जहरीली थी उसे घर का काम करने में और घर के बड़ों का मान रखने में कोई रुची ना थी मेरे दादा और दादी को वह बार बार अपमानित किया करती थी और उसकी गत्विदियां भी काफी संदिक्द थी एक रात तीन बजे मेरी नींद खुल गई मैंने खिड़की से बाहर देखा तो पदा चला कि मेरी छोटी चाची अपने बाल खोल कर बरामदे में खड़ी आकास की और देखकर कुछ बलबला रही है मैंने फॉरन नीचे आकर और परताल की तो देखा कि चाची ने अपने मुँपर खुन लगा रखा है और उनके हाथ में मरी हुई बिल्ली की मुन्डी है और दूसरे हाथ में बिल्ली का धड़ है चाची का या वहसी रूप देखकर मैं तो दहल गया और मेरे हाथ पाओ सुन पड़ गए डर के मारे मेरी छोटी सी चीक निकल गई और मेरी बुरी किस्मत की चाची ने मुझे वहाँ देख लिया चाची फॉरन उसी हाल में मेरे पीछे भागी या सब देखकर मेरे तो पसीने छूट गए मैं कापता हुआ अपने रूम की और भागा और दर्वाजा बंद कर लिया उस रात को बुरी रात में सोया नहीं सुबा तक जाकता रहा और जब दर्वाजा खोला तो मेरा दिल बैठ गया मेरी चोटी चाची दर्वाजे के सामने खड़ी मुझे घूर रही थी उसने मुझे कहा कि अगर मैंने रात वाली बात किसी को भी बताई तो वह मेरा हाल भी उस सरकटी बिल्ली जैसा करेगी मेरी तो जबान हलक में उतर गई मैं ना तो हाँ बोल पाया और ना ही ना बोल पाया वह धमकी देकर पलट कर वापिस चली गई अब आगे मेरी रातों की नीन हराम हो चुकी थी मुझे लगता था कि कहीं या डायन जैसी चाची कहीं मेरे खांदान में से किसी का भोग न ले ले करीब एकाध हपते के बाद फिर से देर रात मेरी नीन खुली बरामदे में कुछ आवाजे आ रही थी मैंने देखा तो उधर मेरी चाची खड़ी है और उसके साथ कोई अगोरी तांतरिक खड़ा है और वा तांतरिक सिर्फ कच्छा पहने खड़ा था और उसके पूरे बदन पर राख मली हुई है अब मैं रुक नहीं सकता था मैंने फॉरन सोर मचाया और पूरे घर को वहाँ इखटा कर दिया मेरे दादा, दादी, पिता जी मा और मचले चाचा छोटे चाचा और मंजली चाची फॉरन उठकर नीचे परामदे में आ गए छोटी चाची को और उस अद्नंगे अगोरी को भागने का मौका नहीं मिला हम सब ने उन दोनों को घेर लिया और वही मेरे छोटे चाचा ने मेरी डायन जैसी चाची को खूब धोया और उस अगोरी को भी मार कर भगाया अगले ही दिन छोटे चाचा का तलाक हो गया हम सब कोट में थे वहाँ भी छोटी चाची मुझे ही घूर रही थी और सब के सामने उसने मुझे से कहा की मेरी बरबादी का कारण तू बना है मैं तेरी जिंदगी बिगार दूँगी इतना बोलते ही मेरे पिता और मेरे दोनों चाचा मेरे आगे खड़े हो गए और उस डायान को मुझे दूर धक्का दे दिया उसकी धमकी सुनकर मैं पूरी तरह खौप में था हम सब कोट से घर आ गए धीरे धीरे मैं चाची और उनकी दी हुई धमकी को भूलने लगा पर एक दिन मेरा डर सच्चाई में बदल गया जब फिर से देर रात मेरी नीन खुली जैसे ही मैंने कंबल हटाया तो देखा की मेरी एक्स चाची और वा अदनंगा अगोरी मेरे पलंग के पास खड़े हैं मैं चिलाने ही वाला था की चाची ने मेरे मूँ को दबोच लिया और उस अगोरी ने मेरे पैर पकड़ लिये फिर चाची ने एक कैची से मेरे कुछ बाल काटे और मेरी उंगली पर सुई घुसाई और थोड़ा सा बून भर मेरा खून लिया और अलमारी से मेरे अंगवस्त्र निकाल कर अपनी थैली में भर लिये और फिर वा दोनों मुझे पलंग से नीचे फेक कर भाग निकले मैंने फिर से सोर मचाया पर सब इखटा हुए तब वह दोनों जूर जा चुके थे मुझे नहीं पता वह डायन औरत यानी मेरी एक्स चाची और वह अगोरी मेरे बाल, खून और कपडों के साथ क्या करने वाले हैं पर मैं खौप में जी रहा हूँ हमने पुलिस में भी कंप्लेंड की पर उन लोगों का कोई पता नहीं चला कई लोग कहते हैं कि महली विद्या करने वाले लोग अपने सिकार की चीजों के सहारे उसे वस्मे कर लेते हैं और उसे ड्रा सकते हैं उसका खोन भी चूँश सकते हैं और कभी भी उसे बीमार बना सकते हैं या मार भी सकते हैं उपर वाला जाने मेरा अंजाम क्या होगा मैं तो आज भी पूरी तेरा से दहसत में जी रहा हूँ यहाँ उन दिनों की बात है जब मेरे उपर फोटोग्राफर बनने का भूत सवार हुआ करता था पिता जी से लड़ जगर कर पैसा लेकर मैंने नीकॉन कैमरा खरीद वाया था उन दिनों मैं अपने आसपास दिखने वाली हर जगा वस्तू और इंसान की तस्वीरे लिया करता था और खुद को अंदर ही अंदर प्रोफिस्नल फोटोगाफर समझने लगा था पर मेरी हालत तब खराब हुई जब एक भयंकर डरावना प्रेत मेरे कैमरे में कैद हुआ पहले तो मुझे लगा कि वा फोटो सिर्फ काली ब्लैक इमेज है पर गौर से देखने पर मेरे पोटो मिमोरी से डिलीट कर दी और कैमरा अलमारी में रख दिया करीब रात के दो वजे अलमारी में हलकी हलकी आवाजे सुनाई देने लगी मैं डर की मारे चोग गया मैंने डरते कापते अलमारी का दरवाजा खोला तो देखा कि मेरा नीकॉन कैमरा कवर से बाहर आ चुका पूरी घटना सुनकर पापा मेरे रूम में गए और उन्होंने कैमरा अपने हाथ में लेकर मेमोरी चिक की पर उसमें मेरी कोई तस्वीर नहीं खिची थी तो पापा ने कहा कि मेरा भ्रहम होगा मैं भी सोचने लगा कि ऐसा ही कुछ होगा अगले दिन दोपार में नदी किनारे बैट कर मैं अपने कैमरे से तस्वीरे खीच रहा था तस्वीरे खीचने के बाद कैमरा स्कीन पर खीची हुई तस्वीर देखने लगा तो देखा कि मेरी डिलीट की हुई वा भयानक तस्वीर फिर से मेरे मेमोरी में आ चुकी थी अब मेरा कैमरा मुझे डराने लगा था मैंने जट सेवा तस्वीर फिर से डिलीट कर दी बारे में मैंने अपने पिता से रात में सिकायत की थी और उस तस्वीर में मेरे पीछे एक भयानक लाल आखो वाला प्रेध भी खड़ा था इस बार मैंने वह तस्वीर डिलिट नहीं की पर बाकी सारी फोटोज मेमोरी से डिलिट कर दी और तुरंद अपने पापा को वह लोग गुस्सा हो गए उन्होंने मुझसे कहा कि तुम्हें कैमरा पसंद नहीं तो फेंग दो या बेंज दो पर इस तरह की बेफिजूल मन घरंद दरावनी कहानिया लेकर मेरे पास मताया करो। अगली रात फिर से मेरे डर का आतंग शुरू हुआ अब धीरे धीरे बंद अलमारी से फोटोस के क्लिक होने की आवाजे आने लगी। अच्छरों में लिखा था कि मुझे कैद करने की गलती की सजा तुम्हें अपना खून देकर भुगतनी होगी। उस फोटो को देखने के बाद मेरे हो सुल गए और मेरी धड़कने भी तेज हो चली थी। मुझे यहाभी पता था कि इस धमकी वाले फोटो को किसी को दिखाने से पहले वा मेमोरी गाया हो जानी है। मैंने 35,000 में खरीदा हुआ नीकॉन कैमरा 10,000 में बेश दिया। मुझे पता नहीं कैसे मेरी वज़ा से उस कैमरे में भूत प्रेद कैद हो गया था। पर सायद वा प्रेद यही समझ रहा था कि मैंने जान बुझ कर उसे कैद किया है। आप मुझे फोटोग्राफी और कैमरे के नाम से भी चिड़ है। और हर वक्त डर लगा रहता है कि कहीं कैमरे वाला प्रेद मुझे कोई नुकसान न पहुचा दी। आप घर बैठे असली पैसा कमाएं। अपने स्मार्ट फोन की मदद से सिर्फ एक दोस्त को इन्वाइट करने पर तीन सो रुपए कमाएं। डाउनलोड करें हेलो एल। लिंक डिस्क्रेप्शन में दिया गया है।